मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज सुबह सुबह का करंट अफेयर्स। सबसे पहले पहला सवाल है कि किस देश में आइकॉनिक आइकॉनिक फ्लैटिरॉन बिल्डिंग 1563 करोड़ रुपए में नीलाम नीलाम हो गई? अब अमेरिका, जापान, रूस, स्विट्जरलैंड। तो इसका आंसर होगा अमेरिका। हुआ है क्या, न्यूयॉर्क में ये बिल्डिंग था फ्लैटिरॉन बिल्डिंग, ये अपने ये 1902 में बना हुआ बिल्डिंग है और ये अपने पतले और ट्रायंगल शेप के कारण काफ़ी फेमस था। 22 फ्लोर की बिल्डिंग थी, 1902 में बनाया गया था। इसको 190 मिलियन डॉलर यानी 1563 करोड़ रुपए में बेचा गया। अब्राहम ट्रस्ट इन्वेस्टमेंट फंड के मैनेजिंग पार्टनर जैकेब गार्लिक ने इसको खरीदा। इनका कहना यह है कि ये जब छोटे थे तभी से ये देख रहे हैं और इनका सपना था, तो 14 साल के थे तभी से ये देख रहे थे और आज ये इन्होंने नीलामी के बाद इसको खरीद लिया है। ये बिल्डिंग 2019 से ही खाली है और इसका क्या करना है इसका कोई डिसीजन नहीं ले पा लिया जा रहा था। एक्चुअली ये जो बिल्डिंग है ये वहाँ के रियल एस्टेट कंपनियों के संघ के पास था, तो बाद में इसको कोर्ट के ऑर्डर पे नीलाम कर दिया गया। अगला सवाल है, हाल ही में किस देश में पानी के भीतर हमला करने वाले परमाणु ड्रोन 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 का, का परीक्षण किया गया? उत्तरी कोरिया, अमेरिका, चीन या ईरान? तो इसका आंसर होगा उत्तर Korea. North Korea, North Korea drone जो है, ठीक है, नॉर्थ कोरिया ने अभी क्या किया है, 59, थोड़ी देर नहीं, 59 उनसठ घंटे तक पानी के अंदर, मतलब अंदर रहकर ये ड्रोन काम कर सकता है और पानी में इसने विस्फोट भी किया। इसके बारे में कुछ खास जानकारी नहीं है क्योंकि उत्तर कोरिया और चाइना इन सब के बारे में बहुत जानकारी नहीं मिल पाती है, लेकिन ये दावा किया गया है कि उत्तर कोरिया ने वहाँ उत्तर कोरिया ने एक पानी के अंदर आ, काम करने वाले परमाणु ड्रोन का परीक्षण किया है, ठीक है। और इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि पानी के भीतर एक स्मॉल सा छोटा सा सुनामी लाया जा सकता है। यदि कोई नौसेना उधर अटैक करती है तो उसका जवाब दिया जा सकता है, यानी उसको ये मतलब उस ऑब्वियसली नौसेना है और सुनामी जैसी स्थिति अगर पैदा की जा सकती है तो नौसेना तो डिस्टर्ब हो जाएगा, तो उसकी कोशिश उस, मतलब उसके लिए ये इसको ट्रेड किया गया है, इसको बनाया गया है। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा देश का पहला पब्लिक ट्रांसपोर्ट रोपवे प्रोजेक्ट का शुभारंभ कहाँ किया गया? इसको हम लोग ऑलरेडी पहले डिस्कस कर चुके हैं वैसे, लेकिन फिर एक बार, कोलकाता।
वाराणसी, दीनदयाल उपाध्याय या प्रयागराज? तो इसका आंसर होगा क्या? वाराणसी। आंसर होगा वाराणसी। ये अभी इसके साथ साथ मोदी जी ने भी क्या किया है, 1780 करोड़ रुपए के अलग अलग परियोजना को बनारस में इनॉग्रेट किया है और उसके साथ ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट रोपवे भी है जिसको, जिसका इन्होंने शिलान्यास किया है। एक्चुअली हो क्या रहा है कि यहाँ पे अभी लगातार इन्वेस्टमेंट चल रहा है, यानी वाराणसी में लगातार इन्वेस्टमेंट चल रहा है। काशी को पूरी तरह से उसका कायाकल्प करने के लिए अलग अलग तरह के प्रोजेक्ट यहाँ पे डाले जा रहे हैं। उसी से, उसी सिलसिले में ये रोपवे का भी, ये जो रोपवे है इस पे ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये रोपवे जो है दुनिया का, देश का, भारत का पहला और दुनिया का तीसरा ऐसा शहर होगा जहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए रोपवे का इस्तेमाल किया जाएगा। वाराणसी में कहाँ, तो गदौलिया चौक से चौक तक, मतलब ये कैंट रेलवे स्टेशन से गदौलिया चौक तक लगभग 3.8 किलोमीटर के आसपास की दूरी 16 मिनट में मात्र तय करेगी। यानी जो कंजस्टेड रोड है ना, उससे मुक्ति मिलेगा। जमीन से 50 मीटर की ऊंचाई पे एक बार में 10, एक ट्रॉली में 10 लोग जा सकते हैं और ऐसे करके 150 के आसपास ट्रॉली एक साथ चल सकती है। तो एक बार में 6000 के आसपास यात्रा किया जा सकता है। दो साल के अंदर ये बन के तैयार हो जाएगा। कैंट रेलवे स्टेशन, काशी विद्यापीठ, गिरजाघर, गदौलिया स्टेशन, इन सब जगह पे स्टेशन बनाया जाएगा। एक बार में 6000 के आसपास लोग आ जा सकेंगे। इसके पहले बोलीविया की राजधानी लापाज और मैक्सिको में इस तरह की सुविधा थी। अब यह सुविधा भारत के अंदर भी होगी। किस राज्य की सरकार के द्वारा मुसलमान को मिल रहे आरक्षण के कोटे को कम कर दिया गया है, चार परसेंट कम कर दिया गया है और उसको दो अलग और समुदाय के अंदर बांट दिया गया है। फैक्ट ये है, कर्नाटक सरकार, गुजरात सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, उत्तराखंड सरकार। तो इसका आंसर होगा कर्नाटक सरकार के द्वारा अभी ये डिसीजन लिया गया है, मुसलमान के आरक्षण जो आरक्षण दिया जाता था उसके हिस्से से चार परसेंट आरक्षण को कम कर दिया गया है और, और वोक्कालिंगा और लिंगायत समुदाय, वोक्कालिंगा और लिंगायत समुदाय के बीच में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। अब यहाँ फैक्ट क्या है? फैक्ट ये है कि कर्नाटक में इस साल होने वाला इलेक्शन है, वहाँ के मुख्यमंत्री अभी कौन है? मुख्यमंत्री हैं बस, बसवाज, सॉरी, मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई। उन्होंने एक बड़ा फैसला लिया है और ओबीसी मुसलमान को जो मिल रहा था फोर परसेंट रिजर्वेशन वो समाप्त कर दिया गया है और वो वो दूसरी आ, जो लिंगायत समुदाय के लोग हैं उनके बीच में तो लिंगायत और वोक्कालिगा समुदाय के बीच में बांट दिया है। मुख्यमंत्री कौन है? तो मुख्यमंत्री याद रखें, अभी वहाँ होने वाला है इलेक्शन, ठीक है। तो इलेक्शन को लेकर ही कहा जा रहा है कि इसकी ये तैयारी कर रहे हैं एक्चुअली। तो बसवराज बोम्मई वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। हुआ क्या, फोर परसेंट को इन्होंने रोक दिया, अब दे दिया है, रिजर्वेशन दे दिया है दूसरे को। इसके कारण क्या हुआ, वहाँ के जो रिजर्वेशन परसेंटेज है वो बढ़ के ज़्यादा हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट तय किया है, मैक्सिमम उससे ज़्यादा नहीं होगा, ये बढ़ के फिफ्टी सेवन परसेंट हो चुका है, ठीक है, फिफ्टी सेवन परसेंट हो चुका है। तो इसको लेकर फिर कोर्ट में जाने की बात चल रही है। और दूसरी तरफ वोक्कालिगा के लिए जो कोटा रिजर्वेशन था, यानी बोक्का लिगा के लिए जो कोटा रिजर्वेशन था वो फाइव परसेंट से बढ़ के सेवन परसेंट हो गया है। और लिंगायत समुदाय के और श्रेणी में पाँच परसेंट से बढ़ के उनकी जो कैटेगरी है उनको जो रिजर्वेशन है वो सेवन परसेंट हो गया है। सवाल ये उठता है जो ओबीसी मुसलमानों से जो फोर परसेंट लिया गया उसका क्या? तो ओबीसी मुसलमानों से जिनसे फोर परसेंट लिया गया है तो अब रिजर्वेशन तो उनको है नहीं, उनको अब ईडब्ल्यूएस यानी आर्थिक रूप से जो कमजोर तबका है उस कैटेगरी के अंदर उनको डाल दिया गया है। तो ये है फैक्ट। इसके बाद किस देश ने एरिक गारसेटी को भारत में राजदूत नियुक्त किया है? Eric Garcetti, America, Britain, Canada या रूस? तो इसका आंसर क्या होगा? अमेरिका। अमेरिका की उपराष्ट्रपति हैं कमला हैरिस। उन्होंने वाशिंगटन में एक, एक प्रोग्राम आयोजित किया और लॉस एंजलिस की पूर्व मेयर रही एरिक गारसेटी को भारत का अमेरिकी राजदूत नियुक्त कर दिया है। एरिक गारसेटी को अमेरिकी राजदूत नियुक्त कर दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इतना काफ़ी है, इससे ज़्यादा करने की जरूरत है नहीं। यहाँ एक अच्छा रिकॉर्ड भारत के नाम हुआ है। नीतू घंघास, नीतू घंघास और स्वीटी पूरा, नीति नीतू घंघास और स्वीटी पूरा ने किस खेल में गोल्ड मेडल जीत के भारत का सम्मान बढ़ाया है? Badminton, boxing, table tennis, athletics. Athletics, okay, answer इसका होगा बॉक्सिंग। बॉक्सिंग के खेल में नीतू घंघास और स्वीटी पूरा ने क्या किया, विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप चल रहा है, उसमें इन्होंने धमाल मचाते हुए अपने अपने सेक्शन के अंदर गोल्ड मेडल जीत लिया। नीतू घंघास ने 48 केजी में तो स्वीटी ने 81 केजी के अंदर गोल्ड मेडल को जीता है। और इन दोनों ही पदक के साथ इस प्रतियोगिता में इन्होंने एक इतिहास रच दिया। स्वर्ण पदक जीतने वाली नीतू और स्वीटी क्रमशः छठी और सातवीं ऐसी भारतीय मुक्केबाज बन गई है जिन्होंने ये जीता है। स्वीटी बुरा ने तो चीन की वैंग लिंग को हराया। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है।
और आ, इतना काफ़ी है। इसके पहले भी नीतू जो हैं वो कॉमनवेल्थ गेम में भी गोल्ड मेडल जीत चुकी थी। तो ये सारा फैक्ट है। अभी अभी है कहाँ पे, ये मैच हो कहाँ रहा है? तो नीति नीतू घंघास और स्वीटी पूरा ने बॉक्सिंग में जो ये पदक जीता है, ये बॉक्सिंग इस बार नई दिल्ली यानी भारत में हो रहा है। महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि मेजबानी भारत करने वाला है। इसके पहले ये तीसरा है, ये तीसरी बार है। संयोग ऐसा है कि ये तीसरी बार है, 2006 और 18 में भी कर चुका है, लेकिन अभी तक भारत को पुरुष की विश्व चैंपियनशिप आयोजन करने का मौका नहीं मिला है। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसके अलावा भी कुछ रिकॉर्ड्स हैं, बने हैं। नीतू से पहले भी भारत में, भारत के लिए विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में मेरी कॉम, सरिता देवी, जेन्नी आरएल, लेखा किसी और निखत जरीन ने गोल्ड मेडल जीत लिया है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हैं और ये इस साल के अभी जो भी एग्जाम अपकमिंग होगा उसके लिए जरूरी है। दूसरा फैक्ट है कि किस राज्य ने ऑपरेशन हिम राहत, ऑपरेशन हिम राहत के को चलाकर लगभग 1400 लोगों को बचाया? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, सिक्किम। तो इसका आंसर होगा सिक्किम। अभी इसके पहले भी साढ़े तीन सौ लोगों को बचाया था। तो ऑपरेशन, अभी फैक्ट ये है कि पूर्वी सिक्किम में ऑपरेशन हिम राहत चलाकर एक बहुत बड़ा बचाव अभियान चलाया गया। अचानक बर्फबारी में फंसे लगभग 1400 पर्यटक को शून्य से नीचे के तापमान पे भी मतलब वहां से बचा के सुरक्षित लाया गया। तो ये एक बड़ी बात थी। इसके अंदर भारतीय सेना और बीआरओ मुख्यतः शामिल है, जबकि लोकल अथॉरिटी भी उसके अंदर है। तो इस बार अचानक से, मतलब अचानक से जो बर्फबारी हुआ, पैटर्न मौसम का अचानक से बदला और उसके कारण ये स्थिति आई और इस स्थिति में एक भी कैजुअलिटी नहीं होने देने को लेकर काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है ऑपरेशन हिम राहत और सिक्किम के एफर्ट को, खासकर सेना को। तो और इस तरह से जिस तरह से एक्टिव होके बर्फबारी में पर्यटक को बचाया है, तो सिक्किम के टूरिज्म के लिए भी ये काफ़ी अच्छा माना जाता है, माना जा रहा है। हाल ही में किस राज्य के लिए स्पेशल वंदे भारत ट्रेन तैयार किया जा रहा है? Special Vande Bharat train Arunachal Pradesh, Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Ladakh. इसका आंसर होगा जम्मू एंड कश्मीर। इसका इसका फैक्ट इसलिए है कि अभी रेल मंत्री कश्मीर के दौरे पे गए हैं और वहां पे वंदे भारत को स्पेशली डिजाइन किया जा रहा है। स्पेशली डिजाइन इसीलिए किया जा रहा है ताकि ठंड के मौसम में भी जो पैसेंजर हैं बहुत आराम से उसकी सफ़र कर सके। एक्चुअली धरती की जन्नत कही जाने वाली कश्मीर में जल्दी ही रेल सेवा शुरू हो रही है। इसका जायजा रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने जाके वहां पे लिया है।
और वंदे भारत उसके लिए बनाया भी जा रहा है। और उम्मीद ये है कि इस साल के दिसंबर में या अगले साल के जैन फैब तक वहाँ पे ट्रेन स्टार्ट हो जाएगा। अब एक छोटी सी, छोटा माने बहुत कम कोच के ट्रेन का ट्रायल भी लिया गया है, क्योंकि उधमपुर और बारामूला के बीच में जो रेल लिंक बन रहा है उसके ऊपर दुनिया की सबसे ऊंची रेलवे ब्रिज बनाई जा रही है और उस पर ट्रेन दौड़ा के टेस्ट भी कर लिया गया, ठीक है, वो भी कर लिया गया है। तो छोटी ट्रेन थी, कम बॉगी की ट्रेन थी, धीरे धीरे करके उसको उस पर ट्राई किया है। तो खैर, तो ये सारी चीज़ें अभी कहाँ हो रही है? जम्मू एंड कश्मीर में हो रही है। इसके बाद 2023 का जो अर्थ आवर था वो किस तारीख को मनाया गया? तो 2023 का जो अर्थ अर्थ आवर था वो 25 अप्रैल को मनाया गया। जो अर्थ आवर था वो 25 अप्रैल को मनाया गया। देखिए होता क्या है, ये अर्थ आवर मनाया कब जाता है? तो अर्थ आवर हर साल मनाया जाता है। विश्व वन्यजीव कोष W W F world wide world wild life fund, इसके द्वारा हर महीने हर साल के मार्च महीने के आखिरी शनिवार, ध्यान रखना इस बार मार्च महीने का आखिरी शनिवार पड़ा है 25 को, तो मार्च महीने के आखिरी शनिवार को ये मनाया जाता है और साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे के बीच, ये भी टाइम तय है, आठ थर्टी से नाइन थर्टी के बीच में इसको मनाया जाता है। और इस बीच में कोशिश की जाती है जो भी अनावश्यक लाइट है, ऐसा नहीं कि पूरा अंधेरा करना है, जो भी अनावश्यक लाइटें हैं उसको एक घंटे के लिए बंद कर दिया जाए। लेकिन दूसरी तरफ अभी एक और फैक्ट है इसके साथ, पहले उसको देख लेते हैं। हाल ही में किस देश के द्वारा इस साल के अर्थ आवर को खुले तौर पे विरोध किया गया? सवाल है कि ये विरोध किसने किया है? अमेरिका ने, चीन ने, उत्तर कोरिया ने या रूस ने? तो इसका आंसर होगा रूस, रसिया ने। रसिया ने खुले तौर पे अर्थ आवर का उल्लंघन किया है। इन्होंने ये बोला है कि इस साल हमें अंधेरे में रहने की जरूरत नहीं है। ऐसे कहते हुए इन्होंने बिल्कुल ही इसको इग्नोर कर दिया है। यानी सीधा सीधा रूस ने कहा है कि इस साल अर्थ आवर के अंधेरे से वो परहेज करेगा। और इतना ही नहीं, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ को इसने विदेशी एजेंट करार दिया है, क्योंकि ऑब्वियसली इस तरह की संस्थाओं पे अमेरिका का थोड़ा सा अधिक दबाव है, तो रसिया अभी बिल्कुल ही अमेरिका से कटा कटा चल रहा है, तो उसको लेकर इसने विरोध दर्ज किया और इसने कहा है कि इस साल हम उससे बाहर रहेंगे। तो ये फैक्ट है। तो करंट अफेयर्स से जुड़े हुए आपके आज के सारे फैक्ट्स हो गए। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट डे पे।